असलाम वालेकूम और सबको नमस्कार आज जो नरेंदर मूरी जी स्टड़ी सेंटर ने हम सबको इन्विटेशन उनके बड़े के उपर दिया है और हमारे देश के मानने प्रधानमंत्री स्री नरेंदर मूरी जी को तेहे दिल से हम सबके तरफ से मुबारग बादी है और उसके साथ साथ जो उनकी माँ जो हीरा वेहन ने हमारे जो देश के पैमिनिश्टर हैं एक Village के एक कोने में अहमदाबाद गुजराट में उनको जो जनम दिया उनके जनम देने पर भी उनको मुबारग बादी हो जबके वो सुचे नहीं थे के उनके बेटे देश के पैमिनिश्टर बनेंगे और हमारे देश के पैमिनिस्टर की कुछ बातों ने हमारे दिल को हिलाया है और हमारे दिल को बहुत जियादा अट्रेक्ट किये हैं बहुत सारे देश में पैमिनिस्टर आये हैं उनके लेवल में उन्होंने काम किया है मगर जो हमारे देश के पई मिनिश्टर ने जो काम किया है वो हजारों साल तक रोशन रहेगा और चांद पर चंदराइन को पहुंचाने तक क्यों न हो और सब के साथ सब के विकास का नारा क्यों न हो भले अपोज वाले हजारों बातें करते रहे नगर सूच जो होती है सब के साथ सब के विकास जो यहां पर जितने भी गेस्ट बैठे हैं और आप सब को और सारे देश को मैं यहां से यही आवाज देना चाहती हूँ जो लोग सब के साथ सब का विकास रखना चाहते हैं उनको चाहिए कि हम सब एक भारती बनकर इनसाफ के साथ रहें सचाई के साथ रहें और अच्छाई के साथ रहें और जात और जमात के साथ नहीं बलके जो अच्छा काम होता है हम उसकी तारीफ करने के साथ रहे तो उसके साथ साथ हम अपने देश के प्रधान मंत्री को वापिस हजारों बार मुवारगबादी पेश करते हुए और उनके जनम दिन को उपर वाला अल्लाह रबुलालमीन उनके उमर को दरास करे और देश के बहुत सारे काम करने की मुखे दे उसके साथ उनकी और एक बात भी बहुत मेरे दिल को चुग गई थी मैं एक ट्रैवेल में थी उस वक्त में मुझे मेसेज आया कि हमारे देश के पैमिनिस्टर के मा का दिहांत हो गया है और उनकी मा दुनिया से चले गई है मैं मीडिया में देख रही थी चानल में देख रही थी वगयरा सब कुछ भी तो मैंने सूचा कि देश के पैमिनिस्टर की मा का इंतिखाल हुआ है मैंने सूचा कि बहुत सारी military होगी बहुत सारी army होगी बहुत सारी public होगी शायद लोगों ने इस बात को ध्यान दिया है या नहीं मुझे नहीं पता मगर मैंने इस बात पर ध्यान दिया और गवर किया मैंने सूचा कि बहुत सारी लंबी public होगी पूरे लोग आएँगे, पुरा देश आएगा, पूरे चीफ मिनिस्टर आएँगे, पूरे इंडिया के मिनिस्टर जाएँगे, क्याविनेट मिनिस्टर जाएँगे, बहुत सारा हंगामा होगा, मज़मा होगा. मगर हमारे देश के पैमिनिस्टर की जो सूच थी वो बहुत अच्छी सूच थी जब उनका परसनल लवल आता है तो उन्होंने कहीं भी जो है पब्लिक मनी को यूस ने किया और पब्लिक मनी को खर्च ने किया और खर्च होने से उन्होंने बचाया कि उस वक्त जब देखते हैं तो उनकी माँ का जब दिहान हुआ है और आखिर वक्त में उनके जो आखिर के वो जो यह होते ही वो इतनी साधगी से थे जो बहुत कम लोग बहुत साधगी से वो साथ में गए और उस ही दिनने पूरा वो जो अंतम समस्कार था, जो भी थे, रस्मो रिवार, वो सब कुछ उन्होंने कर दिया, और आकर मीटिंग में शिर्कत कर लिये, और ये मैं नूस में देख रही थी, तो मैंने ये किसी को आज तक शायद, शायद मैं किसी को अपने आसपास वालों को भी ये बात नह किसी को किसी को कर दी अगर इसनाधा, रखताए ये लौसंवालों को वालों किसी को म Tra фильा है तो महती सिर्कत कांटर कैयीं ये । मगर उन्होंने इतनी सादगी से इस चीज़ को कर दिया कि सीधा फ्लाइट में और सुने और ये होते ही वापिस आकर मीटिंग में भी शिर्कत कर ली और फिर वापिस जो है मीटिंग में आकर पब्लिक के लिए देश की बात कर रहे ही ये बहुत ही अच्छा लगा और दिल कुछ हो गए और दूसरी बात मन की बात को लेकर बच्चे बच्चे को बात करना कि तुमारे मन में क्या है आज लोग तो अलग-अलग बातें मनाते ही बातें करते ही कि उसने जीत गए, ये पार्टी है, ये पार्टी मुसल्मान की मदद है, ये पार्टी मैनारटी की है, ये पार्टी मुसलिन की है फलाने, तो मैं यहां जितने भी लोग बैठे हैं, उनको और देश को एक ही मेसेज देना चाहती हूँ, पार्टी को और देश के पाई देखती है, पब्लिक सूसती है और पब्लिक के हाथ में ये चीज होती है इसलिए हम बीच में लड़कर ना मरे इन चीजों को और ना इन चीजों पर ध्यान दे हम सब ये एक बन कर चले इंसाफ के साथ रहे, भले जो भी इंसान इंसाफ करे उसकी बात करे और सच्चाई के साथ रहे कि ये पहले पहले जब सुनते थे अपने लोग कुछ कहते थे तो कुछ बातें सूझने पर मजबूर करते थे अगर जब प्रेक्टिकल देखा गए तो ऐसे एजासित बात इसे डिय। और उन्होंने आज़क सिस्टीन में एक स्पीज दिये और स्पीज देते हुए देश की बात करते रहे बहुत सारे प्राइम मिनिस्टर के स्पीचों को जो है मैंने सुना है मगर देश की बात करते है हमारे प्राइम मिनिस्टर जी ने एक बड़ी बात कही थी मैं सारे देश के महिलाओं को ये बात यहां से मिसेज देना चाहती हूँ कि देश में महिलाओं कम नहीं है 64 करोड उमेंस हैं देश के अंदर और उन सारे महिलाओं को कहना चाहती हूँ कि उन्होंने एक बात कही कि मैं देश में लगपती दीदीज को बनाना चाहता हूं, उनको बिजनेस उमेल्स बनाना चाहता हूं, उनको अपने पैरों पर खड़ा करना चाहता हूं, कई schemes को लांच किया है, भले schemes, development नहीं हुए, villages तक नहीं गए, उन महिलां तक नहीं पहुंचे, मगर कई schemes जो है, उन्होंने लांच किये, उनको बिजनेस का लोन चूना हो, free interest लोन चूना हो, बहुत सारे schemes को जो है, उन्होंने लांच किया, मगर आज तक किसी देश के पए मिनिस्टर ने, आगस 15 के दिन, और उस वहां पर रियाम पे खड़े होकर, महिलाओं की सूच नहीं सूची, बलके महिलाओं के लिए उन्होंने कहा, कि मैं लगपती दीदीश को बनाओंगा, तो ये बात तो मेरे दिल कुछ चूगई है, उस दिन तो मेरे आंखों में आंसों निकल चुके थे, मैं इससे जियादा कुछ नहीं कहना चाहती हूँ, क्योंकि बहुत सारे लोगो होता है, छोटी लडाई होती है, एक्जामपल वहां पर कुछ हो गया, दो, तिन लोगों की लडाई हो गई, और वहां पर मनिपूर में कुछ हो गया, तो पूरे संग कुबरा कहना, ये बड़ी गलत बात है, आप अपने घर में चार बच्चे पैदा होते हैं, चार साती हूं कि मैं किसी की सेवर कर रही हूं, आप जेस्टिस पार हुम्यानिटी के लिए काम करें, और सब के लिए इंसाफ से सूचें, अपने उपर सूचें सबसे पहले, जब हम चार बच्चों को सबाल नहीं पाते हैं, वहां कहीं पर ये गुना हो गया, तो पूरे लोगो पर उस गुना को थोम दिये, वहां पर कोई ये गलत हो गई, एक ही पार्टी को पकड़ कर पूरे लोग वो बोलने लगे, तो इसलिए पार्टी को पर मत जओ, पुलिटिकल पार्टी को पर मत जओ, इंसानियत को सूचो, और इंसानियत के उपर बात करो, हम भारती हैं, हम देशवासी हैं, जहां अची बात होती है, जहां इनसाफ की बात होती है, तो जरूर उनके सूपोर्ट में बात करो, तो सूपोर्ट में बात करने के लिए कभी मध्डरू कुछ नहीं होगा, आप सच के साथ रहो, और मैं फिर से मुबार्ग बादी पेश करती हैं हमारे दे के पर मिनिशर को और उनकी हायात उपर वाला लंबी दे और उनों देश के लिए और भी बहुत ज्यादा काम करें और अथे काम करें और देश के लोगों के लिए देश के बच्चों के लिए देश के स्कूल के लिए देश के महिलाओं के लिए देश के गरीब लोगों के और मैं यहां पर खड़े होकर बात करने के लिए बहुत शुकर गुजारू